हेलो एवरीवन, उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। मैं हूं Arpit from your favourite free learning platform, जहां पे आप सब पढ़ सकते हो Physics, Chemistry, Maths, Biology absolutely for free at LearnoHub.com। अब तुम्हारा ट्वेंटी क्वेश्चन बोल क्या रहा है, one of the reaction that takes place in producing steel from iron ore, ठीक, is the reduction of iron two oxide by carbon monoxide to give iron metal and carbon dioxide. ठीक है, तो ये तुम्हारा क्वेश्चन बोलना क्या चाह रहा है कि भाई स्टील बनाने की प्रोसेस में क्या हो रहा है, आयरन आयरन जो ओर है उसका रिडक्शन हो रहा है। ठीक है, रिडक्शन हो रहा है with the help of carbon monoxide. तो तुम्हें क्या ऐसी रिएक्शन मिल रही है, ठीक है, ये रिएक्शन तुम्हें मिली है, उसकी केपी की वैल्यू तुम्हें गिवन है और टेम्परेचर कितना दिया है, टेम्परेचर भी गिवन है 1050 केल्विन। इतना समझ में आ गया। अब what are the equilibrium partial pressure, मतलब क्या निकालना है तुम्हें, इक्विलिब्रियम पार्शियल प्रेशर किसका, कार्बन मोनोऑक्साइड का, कार्बन डाइऑक्साइड का, एट 1050 केल्विन पर। इफ द इनिशियल प्रेशर तुम्हारा कितना है, पी इन पी सी यू, मतलब तुम्हें कार्बन मोनोऑक्साइड का 1.4 एटीएम दिया है और कार्बन डाइऑक्साइड का तुम्हें कितना दिया है, 0.80 एटीएम। इतना समझ में आया, क्वेश्चन क्लियर हुआ ना? चलो ठीक है, अब हम बात करते हैं रिएक्शन की, तो लिख लेते हैं जरा एफ ई ओ जो कि सॉलिड फॉर्म में प्रेजेंट है प्लस सी ओ जो कि गैस फॉर्म में प्रेजेंट है। ठीक है, ये इसको क्या कर रहा है, रिड्यूस कर रहा है और बना रहा है एफ ई जो कि तुम्हारा मेटल प्योर फॉर्म में आ गया सॉलिड, प्लस सी ओ टू जो कि गैस फॉर्म में प्रेजेंट है। ठीक है, इतना समझ में आ गया। तो देखो अब तुमसे ये पूछा हुआ है कि इक्विलिब्रियम पार्शियल प्रेशर, लेकिन तुम्हारे पास क्या क्या है, इनिशियल जो प्रेशर है इनके, ये तुम्हारे पास प्रेजेंट है। ठीक है, तो इनिशियल प्रेशर लिख लेते हैं हम कि इनिशियल, इनिशियल प्रेशर कितना होगा जरा बताओ। इनिशियल प्रेशर होगा किसका, तुम्हारे पास कार्बन मोनोऑक्साइड का प्रेजेंट है तो ये 1.4 एटीएम इनिशियल इसका है, और कार्बन डाइऑक्साइड का है तुम्हारे पास 0.80 एटीएम। ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब बात करते हैं हम इक्विलिब्रियम पे। इक्विलिब्रियम पे चीजें क्या होने वाली हैं, तो एक बात बताओ, तुम्हें पता है कि यहाँ पे प्रेशर बढ़ रहा है कि यहाँ पे प्रेशर बढ़ रहा है? नहीं पता, तो कैसे निकालोगे तुम? जब तुम्हारी रिएक्शन शिफ्ट होगी बैकवर्ड या फॉरवर्ड, तो उसको गैस करके तुम निकालोगे कि तुम्हारा जो प्रेशर है वो बढ़ रहा है या कम हो रहा है। ठीक है, तो जिसको हम बताओ, अच्छा हम डायरेक्शन के लिए कौन सा फॉर्मूला लगाते हैं, कौन सी वैल्यू निकालते हैं हम, रिएक्शन कोशेंट निकालते हैं। क्या निकालते हैं हम, क्यूसी निकालते हैं। देखो क्यूसी निकालोगे तो हम क्यूसी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा तुम्हारा, सेम फॉर्मूला होता है, तुम्हें पता है ना, केपी और क्यूसी का सेम ही फॉर्मूला होता है। ठीक है, तो देखो क्यूसी इज इक्वल टू क्या जाएगा तुम्हारा, प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट। प्रोडक्ट क्या है तुम्हारा, सी ओ टू, तो लिख दो जरा यहाँ पर कंसंट्रेशन 0.80 सी ओ टू अपॉन, ठीक है, यहाँ पे क्या जाएगा, तुम्हारा जो प्रेशर है किसका, कार्बन मोनोऑक्साइड का, हो जाएगा 1.4, ये हो जाएगा 1.4। इतना आगे समझ में, ठीक है। अब यहाँ से जब तुम क्यूसी की वैल्यू निकालते हो तो क्यूसी की वैल्यू क्या आती है, QC is equal to zero point five seven one आ जाता है। कैलकुलेट करना है ना, ये तो ईजी है, ठीक है। तो क्यूसी की वैल्यू कितनी आ गई, zero point five seven one. Compare किससे करते हैं हम, केपी से कंपेयर करते हैं। तो देखो केपी की जो वैल्यू है वो कितनी दी हुई है तुम्हें, zero point two, two six five. तो देखो यहाँ पे 0.571 क्या है, ग्रेटर देन है 0.265। मतलब इनडायरेक्टली मैं तुमसे बोलूं कि क्यूसी जो है वो ज़्यादा है किससे, केपी से। अगर क्यूसी की वैल्यू ज़्यादा है तो मतलब तुम्हारा जो रिएक्शन है वो बैकवर्ड डायरेक्शन में आएगी, ये हमें पता है ना। अब अगर बैकवर्ड डायरेक्शन में आएगी तो यहाँ पे प्रेशर किसका ज़्यादा होगा ज़रा बताओ। बैकवर्ड डायरेक्शन मतलब ये जो रिएक्शन है ये इधर आ रही है, ठीक है, ये वाली इधर आ रही है, तो मतलब ये ज़्यादा बनते जा रहा है, कार्बन मोनोऑक्साइड और ज़्यादा बनते जा रहा है। अगर ज़्यादा बनते जाएगा तो प्रेशर बढ़ेगा यहाँ पे, तो क्या हो जाएगा, इक्विलिब्रियम प्रेशर पे 1.4 प्लस प्रेशर, क्योंकि इसका प्रेशर बढ़ रहा है, हमें प्रेशर की भी वैल्यू पता नहीं है, ठीक है। हमने सपोज किया पी प्रेशर बन रहा है इक्विलिब्रियम पे, तो यहाँ पे क्या जाएगा, ये हो जाएगा 0.80 माइनस पी हो जाएगा, तभी तो इक्विलिब्रियम की कंडीशन पे आएगा, समझ गए। अगर जब ये कम है जो वो बढ़ेगा और जब ये जो ज़्यादा है वो कम होगा तो इक्विलिब्रियम की कंडीशन पे आएगा, समझ गए इतना। चलो ठीक है, तो हमारे पास ये सब वैल्यूज आ चुकी हैं। अब हमें निकालना क्या है, इनके इनिशियल कंसंट्रेशन तो हमारे पास गिवन है, अब तुम्हें जो इक्विलिब्रियम पे है हमें वो निकालना है, तो हम वो निकालते कैसे जरा बताओगे, ठीक है, निकालोगे कैसे इसको। चलो अब हम रखेंगे केपी का फॉर्मूला। चलो देखो केपी का फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है, यहाँ पे देखते हैं अपन, केपी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा तुम्हारा, प्रेशर एक्सर्टेड बाय कौन, तुम्हारा प्रोडक्ट। तो यहाँ पे लिख दो कितना है, zero point eight zero minus P upon ये कितना हो जाएगा 1.4 प्लस पी, इतनी होगा, इतना तो समझ गए हो ना, ठीक है। और केपी की वैल्यू तुम्हें गिवन है, गिवन कितनी है 0.265, तो रख दो यहाँ पे 0.265 इज इक्वल टू, ठीक है, यहाँ पे सीधे वैल्यू पुट करो 0.80 minus P upon 1.4 plus P. इतना समझ गए हो, इतना तो क्लियर है। अब यहाँ से तुम पी की वैल्यू निकाल सकते हो कि नहीं निकाल सकते हो, बिल्कुल निकाल सकते हो। जब इसको तुम कैलकुलेट करोगे मतलब 0.265 into one point four plus P is equal to zero point eight zero minus P, ठीक है, ये माइनस है, इतना समझ गए। तो यहाँ से जो पी की वैल्यू है तुम्हारी कितनी आ जाएगी, 0.33 आ जाएगी तुम्हारी पी की वैल्यू।
इतना आ गया समझ में? तो देखो अब तुम्हारी P की वैल्यू आ चुकी है, तो क्या तुम तुम्हारा इक्विलिब्रियम कंडीशन पे तुम इनका प्रेशर निकाल सकते हो, कार्बन मोनोऑक्साइड का और कार्बन डाइऑक्साइड का निकाल सकते हो कि नहीं? बोल दो, अब तो निकाल सकते हो, ठीक है। अब तुम्हें क्या करना है, P की वैल्यू तुम्हारे पास आ चुकी है, तो कार्बन मोनोऑक्साइड का हम निकाल सकते हैं, बिल्कुल निकाल सकते हो। तो ये क्या जाएगा तुम्हारा P कार्बन मोनोऑक्साइड का प्रेशर इक्विलिब्रियम पर, ये कितना हो जाएगा तुम्हारा 1.4 प्लस 0.33। सीधी सीधी मैंने इसकी वैल्यू पुट कर दी वहां पे, इतना आ गया समझ में। तो यहाँ पे तुम्हारी वैल्यू क्या हो जाएगी 1.73, समझ गए। तो प्रेशर तुम्हारा कार्बन मोनोऑक्साइड का इक्विलिब्रियम कंडीशन पे कितना है 1.73। सारी की सारी टर्म किस में है एटीएम में, तो ये कैसा हो जाएगा तुम्हारा एटीएम, पेटीएम नहीं एटीएम, ठीक है, समझ गया इतना। चलो अब देखो ये तो मोनोऑक्साइड का आ गया, कार्बन डाइऑक्साइड का तो निकाल ही लोगे अब, ठीक है। ये कार्बन डाइऑक्साइड इसमें वैल्यू पुट कर दो, चलो वो भी कर देते हैं अपन कि चलो यहाँ पर अब मैं देखता हूँ pressure of carbon dioxide exerted at equilibrium condition क्या आएगा तुम्हारा PCO2 is equal to value क्या है 0.80, 0.80 माइनस 0.33, 33 कहाँ से आई, अभी तो निकाली थी इतने अच्छे से, ठीक है, ये आ गई 33 तुम्हारी। अब देखो बन जाएगा अब तो, ठीक है। तो देखो क्या हो जाएगा PCO2 is equal to हो जाएगा तुम्हारा 0.47, ये आ जाएगी तुम्हारी कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर। किस में आएगा टर्म, यूनिट क्या होगी इसकी एटीएम, लिख दो तो एटीएम, यूनिट नहीं भूलना है, ठीक है। इतना समझ में आ गया। तो ये वाला क्वेश्चन इसी के साथ हमारा हो जाता है फिनिश। दिमाग बस एक ही जगह लग रहा था, ठीक है, सिर्फ एक जगह लग रहा था कि तुम यहाँ पे माइनस पी लगाओगे या प्लस पी लगाओगे, समझ रहे हो ना, सिर्फ एक ही जगह लग रहा था। और वो हम कहाँ से निकालेंगे, अगर तुम्हारी बैकवर्ड डायरेक्शन में बढ़ रही है तो वहां पे चीजें बढ़ते जा रही तो प्रेशर भी तो बढ़ेगा, समझ रहे हो ना। चलो इतना समझ में आ गया। देखो ये बना है, तुम इस साइड आओगे तो यहाँ पे प्रेशर ज्यादा है तभी तो इस साइड आ रहा है, समझ गए ना था। चलो ठीक है, अब हम देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है तुम्हारा, equilibrium constant KC for the reaction तुम्हारा ये गिवन है, ठीक है, तुम्हारी ये रिएक्शन है और तुम्हारा केसी कितना है, तुम्हारा केसी की वैल्यू तुम्हारी दी है 0.061, ठीक है, इतना समझ में आ गया। चलो अब at a particular time the analysis show that composition of the reaction mixture is इतने इतना तुम्हारा कंपोजिशन भी दिया है, ठीक है। तो सब एक काम करते हैं, बहुत सारी चीजें हो गई हैं, इसको हम लिख लेते हैं, ठीक है। देखो रिएक्शन तुम्हारी क्या है N2, ठीक है, प्लस तुम्हारा 3 मोल ऑफ H2 रिएक्ट कर रहा है, तो इक्विलिब्रियम कंडीशन पर ये क्या तुम्हारा बना रहा है, अमोनिया की गैस बना रहा है, ठीक है, ये अमोनिया की प्रोसेस होती है, ठीक है। चलो अब ये है एट, एट है ये 500 केल्विन पर, ठीक है। के सी की वैल्यू तुम्हें गिवन है, यहाँ पे कितना है 0.061, चलो ये सब गिवन है। अब तुम्हारे वो कंपोजिशन भी देखे रखा है, ठीक है, कि 3 मोल ऑफ क्या रिएक्ट कर रहा है तुम्हारा N2, तो यहाँ पे लिख लो 3 मोल Three mole of N two react कर रहा है, two mole of H two react कर रहा है, तो two mole of two mole of H two react कर रहा है, ये क्या तुम्हारा एन टू रिएक्ट कर रहा है, ठीक है। तो तुम्हारा बन क्या रहा है, zero point five mole of N H three बन रहा है, ठीक है। तो यहां पर बन रहा है zero point five mole of N H three. चलो ये सब हमने पूरा गिवन लिख लिया। Is the reaction at equilibrium, क्या ये रिएक्शन इक्विलिब्रियम पर है, ठीक है, इनने साइन लगा दिया है, मतलब इनको कंफर्म नहीं है, ठीक है। If not, in which direction does the reaction tends to proceed to reach equilibrium, तो अगर नहीं है तो किस डायरेक्शन में तुम इस रिएक्शन को कराओगे कि वो इक्विलिब्रियम की कंडीशन पर पहुंच जाए, ठीक है। तो तुम्हें ये बताना है, ठीक है। तो चलो यहां पर तुम्हारा ध्यान सिर्फ एक चीज पे जाना चाहिए कि इनने बोला डायरेक्शन। अब अगर डायरेक्शन बोला है तो हम सिंपल सी बात है, हम क्यूसी की वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। तो देखो क्यूसी की वैल्यू निकालेंगे, फिर हम उसको कंपेयर कर देंगे केपी के साथ, ठीक है। तो क्या हो जाएगा तुम्हारा, पता चल जाएगा कि क्या बड़ा है क्या छोटा है, ठीक है। क्यूसी अगर बड़ा रहा तो कहाँ जाएगा तुम्हारा, बैकवर्ड डायरेक्शन में। देखो इसको एक कंडीशन में लिख ही लो कि अगर तुम्हारा क्यूसी की जो वैल्यू है वो ज़्यादा आती है तुम्हारी केपी से, मतलब केसी से, ठीक है, तो ये कहाँ पे जाएगा, ये जाएगा तुम्हारा बैकवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है, ये तुम्हें पता होना चाहिए। अब अगर क्यूसी की जो वैल्यू है ये स्मॉलर आती है किससे, केसी से, ठीक है, यहां पर जाती है ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में, फॉरवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है। अब अगर जो तुम्हारा क्यूसी है ये इक्वल आता है किससे, केसी से, तो ये तो होती है तुम्हारी इक्विलिब्रियम कंडीशन पर। किस पे होती है ये, इक्विलिब्रियम कंडीशन पर। तो ये कुछ तुम्हारे टर्म होते हैं, इसको ध्यान रखना। इतना आ गया समझ में। तो यही टर्म हम यूज करने वाले हैं क्योंकि हमारे पास केसी की वैल्यू गिवन है। तो चलो देखते हैं हम क्यूसी कितना आएगा। QC is equal to, formula same होता है, प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट। प्रोडक्ट क्या है तुम्हारा, एन एच थ्री का हो जाएगा स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पे देखो स्टोइकियोमेट्री क्या है इसकी टू है ना, तो यहाँ पे ऊपर जाएगा तो क्या जाएगा, उसकी पावर बन जाएगा। अब उसके बाद ये हो जाएगा तुम्हारा एन टू, सेम इसका होगा, ये पावर बन जाएगा इसका एच टू का, ये हो जाएगा क्यूब, बोल सकता हूँ क्यूब, ठीक है। देखो फॉर हमारे पास वैल्यूज तो गिवन है, वैल्यू सारी गिवन है, चलो पुट करते हैं सीधे सीधे। तुम्हारी एन एच थ्री की वैल्यू कितनी है, एन एच थ्री की वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव, तो जीरो पॉइंट फाइव का स्क्वायर, ठीक है। एन टू की वैल्यू है क्या तुम्हारे पास, ये गिवन है तुम्हारे पास थ्री मोल, तो थ्री इन टू, और एच टू की कितनी तुम्हारी टू, तो टू का क्यूब सीधे लिख दूं मैं एट, यहाँ पे लिख दिया मैंने एट, ठीक है। अब इसको जब तुम कैलकुलेट करोगे तो ये कितना जाएगा तुम्हारा, ये जाएगा वन अपॉन नाइन्टी सिक्स, ऐसा कुछ आने वाला है, ठीक है। ये क्यों नहीं, ये ट्वेंटी फाइव होगा तो ये एट से सीधे सीधे कैंसिल हो जाएगा, तुम्हें समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये जाएगा तुम्हारा वन अपॉन नाइन्टी सिक्स, इसकी वैल्यू आएगी तुम्हारी जीरो पॉइंट जीरो वन जीरो, ये आ गई तुम्हारी क्यूसी की वैल्यू, ठीक है, ये आ गया तुम्हारा क्यूसी की वैल्यू। तो अब देखो जो तुम्हारा क्यूसी है वो क्या है, तुम्हारा क्यूसी जो है तो वो तुम्हारा छोटा है किससे, केसी से, ठीक है। क्यूसी जो है तुम्हारा कहाँ जाएगा, वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगा। यहाँ पर देखो अपन ने ये लिखा हुआ है, ठीक है। अगर फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगा और अगर तुमसे ये ऐसे नहीं पूछता है कि डायरेक्शन बताओ, सिर्फ ये पूछ लेता है कि इस रिएक्शन में तुम्हारा अमोनिया की जो अमाउंट है ये बढ़ रहा है या कम हो रहा है, तो तुम क्या बताओगे? अगर ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में सिर्फ जाते जा रहा है, सिर्फ फॉरवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है और टूट नहीं रहा है, तो यहाँ पर जो कंसंट्रेशन है अमोनिया का बढ़ जाएगा, ठीक है। अगर अमोनिया का कंसंट्रेशन बढ़ गया तो तुम्हारा आंसर हो गया ना वो। तो इसने यही तो पूछा था कि अमोनिया का कंसंट्रेशन बढ़ रहा है या कम हो रहा है, ठीक है। तो दो अपन ने आंसर देख लिया दो तरीके से। अगर तुमसे कंसंट्रेशन पूछ ले अमोनिया का, वहीं पे तो वो ये भी पूछ सकता है कि चलो इनका बताओ, समझ रहे हो कि इनका कंसंट्रेशन में फर्क आ रहा है, तो क्या बोलोगे कि नहीं आ रहा है, क्योंकि फॉरवर्ड डायरेक्शन में आ रहा है, वो जोड़ते हैं अमोनिया बनाते जाएंगे, ठीक है। तो चलो ये वाला हमारा क्वेश्चन फिनिश हो गया है, सिर्फ कंपेयर करना था क्यूसी और केसी से, इतना आगे समझ में। चलो अब हम देखते हैं कौन सा क्वेश्चन नंबर 22 अपना। देखो अब तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है ब्रोमीन मोनोक्लोराइड मतलब BrCl decompose into bromine and chlorine and reaches the equilibrium. अब रिएक्शन दी हुई है, ऐसे समझ में आ रहा है कि ये जो है BrCl2 मतलब ब्रोमीन मोनोक्लोराइड या ब्रोमीन क्लोराइड, ब्रोमीन क्लोराइड बोल सकता हूँ मैं इसको। क्या बन रहा है ये, ब्रोमीन बना रहा है और क्लोरीन बना रहा है, मतलब टूट ही रहा होगा ना, ठीक है। तो इसको मैं लिख लेता हूँ यहाँ से कि टू बी आर सी एल, ठीक है। ये क्या बना रहा है टूटने पर, ये बना रहा है ब्रोमीन और ये बना रहा है सी एल टू, दोनों गैस फॉर्म में प्रेजेंट है, तो ये भी लिखना जरूरी है इस चैप्टर में, समझ गया हो। चलो ये हो गया हमारा। अब ये बोल रहा है फॉर विच के सी थर्टी टू है, के सी की वैल्यू तुम्हें क्या क्या है, देखो यहाँ पे लिख लेते हैं, के सी की जो वैल्यू है वो है 32। चलो एट 500 केल्विन, तो लिख लो 500 केल्विन पर हो रही है भैया प्रोसेस, ठीक है। If initially pure BrCl is present at a concentration of 3.3 into ten की पावर माइनस थ्री, तो देखो अगर इनिशियल कंडीशन पे, तो चलो हम इसको भी लिखते जाते हैं कि इनिशियल कंडीशन पर, इनिशियली, ठीक है, ये क्या बोल रहा है, अगर इनिशियली प्योर BrCl प्रेजेंट है, ठीक है, मतलब कहां पे प्रेजेंट, कितना कंसंट्रेशन है उसका, 3.3 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, ठीक है। चलो ठीक, what is its molar concentration in the mixture at equilibrium, तो देखो क्या पूछ रहा है, अगर इनिशियली इतना है तो इक्विलिब्रियम जब कंडीशन आएगी तो इसका कंसंट्रेशन कितना होगा, यही पूछा है, ठीक है। तो कोई बड़ी बात नहीं है, तुमसे बहुत इजीली बन जाएगा क्योंकि ऐसे क्वेश्चन हमने पहले भी सॉल्व करें। देखो अगर इसका कंसंट्रेशन इतना है इनिशियल टर्म में, ठीक है, तो बताओ ब्रोमीन और क्लोरीन का कितना होगा, आंसर आ जाए तो मजा आ जाए, ठीक है। यहां पर बताओ ब्रोमीन और क्लोरीन का कित-, कितना होगा, अगर इनिशियल कंडीशन है तो टूटना तो स्टार्ट ही नहीं हुआ होगा, तो ये कितना हो जाएगा जीरो, ये भी जीरो।
इतना आगे समझ में, ठीक है। चलो देखो, अब अगर मैं इक्विलिब्रियम पर बात करूं, ठीक है, एट इक्विलिब्रियम पर मैं बात करता हूं, ठीक है, तो क्या होगा यहां पर, इसकी, इसका कितना टूट जाएगा, two three point three three into ten की पावर माइनस थ्री माइनस, ठीक है, मैं लेता हूं इसका माइनस टू एक्स पार्ट टूट गया। टू एक्स क्यों लिया, क्योंकि ये दो मोल बना रहा था तो इसलिए मैंने टू एक्स ले लिया, ठीक है, तुम भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पर जब ये टू एक्स बना रहा था तो ब्रोमीन भी एक्स बना और क्लोरीन भी एक्स बना, तो अभी ये कंडीशन आई किस पे, इक्विलिब्रियम कंडीशन पर। अब एक्स और एक्स ही क्यों लिया, टू एक्स क्यों नहीं लिया, थ्री एक्स क्यों नहीं लिया, क्योंकि एक ही एक मोल बना रहा है तो मैंने एक्स ले लिया। इतना समझ में आ गया, ठीक है। तो देखो अब हमारे पास ये इक्वेशन बन गई, सिर्फ तुम्हें ये इक्वेशन बनाना सीखना है, बाकी तुम पूरा का पूरा क्वेश्चन खुद से ही कर दोगे, ठीक है। मैं इक्वेशन लिख रहा हूं, तुम पूरा पूरा सॉल्व करके मेरे को बताना, ठीक है। चलो देखो ये बन गया तुम्हारा। अब उसके बाद ये देखो तुम्हें चाहिए क्या है, क्यूसी केसी की वैल्यू तुम्हारे पास गिवन है, तुम्हें कंसंट्रेशन बताना है इसका, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर से एक्स की वैल्यू निकालूं तो इसका मेरे को कंसंट्रेशन पता चल जाएगा, ठीक है। तो अब मैं एक्स की वैल्यू निकालूंगा कैसे, इसका भी कंसंट्रेशन नहीं है मेरे पास, तो कैसे निकालूंगा मैं। देखो अगर मैं यहाँ पे केसी का फॉर्मूला पुट करता हूँ, concentration of product upon concentration of reactant, और कौन सा मोलर कंसंट्रेशन, तो देखो यहाँ पर प्रोडक्ट मतलब मैं ऐसे लिख लेता हूँ इसको, पह, पह, अभी लिख रहा हूँ, ठीक है, आगे नहीं लिखूंगा। देखो सी एल टू, ठीक है, product molar concentration of product upon molar concentration of B R C L, यहाँ पे देखो बी आर सी एल, अब देखो इसके आगे टू है तो ये कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा, पावर जाएगा, ये देखो समझ में आ गया इतना। बस सारी की सारी वैल्यूज को पुट करना जरा, ये K C is equal to B R और सी एल क्या है, सीधे से लिख दूं मैं एक्स स्क्वायर इंटू हो जाएगा ना, ये एक्स और ये एक्स सीधे एक्स स्क्वायर हो जाएगा, इतना समझ गए। अब B R C L two की वैल्यू कितनी जरा, बस इसका थोड़ा सा दी three point three three into ten की पावर माइनस थ्री माइनस क्या है तुम्हारा टू एक्स, तो रख दो टू एक्स। आगे समझ में, ठीक है, मजा आ रहा है ना बिल्कुल। चलो अब हमारे पास केसी की वैल्यू है तो यहाँ पे जाएगा thirty two is equal to x square upon three point three three into ten की power minus three minus two x. जरा साइड चेंज करो, ये कितना हो जाएगा तुम्हारा, देखो अब साइड चेंज करोगे तो कितना हो जाएगा ये थर्टी टू, ठीक है, three point three three into ten की power minus three minus two x is equal to हो जाएगा तुम्हारा क्या एक्स स्क्वायर। इतना आ गया समझ में, इतना तो आ गया होगा ना समझ में। बस अब कुछ नहीं करना है, देखो इसका भी स्क्वायर है, इसका भी स्क्वायर है, स्क्वायर लगाना मत भूलना, ये भी स्क्वायर है, ठीक है।
अब मैं दोनों साइड स्क्वायर रूट लेता हूँ, ठीक है, इसका स्क्वायर इधर लगाता हूँ तो ये कितना हो जाएगा, square root thirty two, square root thirty two almost होता है फाइव पॉइंट सिक्स फाइव, क्योंकि ट्वेंटी फाइव होता है फाइव का स्क्वायर, तो उसके आगे की वैल्यू आने वाली है, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा five point six five into three point three three into ten के power minus three minus two x, ठीक है। इसका स्क्वायर उसका स्क्वायर कैंसिल, मतलब स्क्वायर रूट से स्क्वायर कैंसिल, ये तो पता है तुम्हें। चलो इज इक्वल टू एक्स, समझ में आ गया, ठीक है। अब यहाँ से तुम x की वैल्यू जब सॉल्व करते हो तो x इज इक्वल टू आता है one point five one into ten की पावर माइनस थ्री। इतना समझ गए, समझ गए, ये तो कर लोगे ना, ये तो ईजी है, ठीक है। चलो देखो, तो यहाँ जब तुम सॉल्व करते हो तो x की वैल्यू आती तुम्हारी five point five one into ten की पावर माइनस थ्री। क्लियर? देखो मुझे चाहिए x था, मुझे मिल गया x। अब अगर मैं यहाँ पर वो वाली वैल्यू को पुट कर दूं, ठीक है, तो मेरे को कंसंट्रेशन किसका मिल जाएगा, बी आर सी एल का, ठीक है। तो देखो देखो अब मैं क्या करूंगा कि यहाँ पे वैल्यू पुट कर देता हूँ सीधे। देखो मैं कंसंट्रेशन ऑफ BrCl कितना आएगा जरा देखो, ये जाएगा तुम्हारा वैल्यू कितनी तुम्हारी three point three three into ten की power minus three minus two, x की वैल्यू कितनी आई तुम्हारी one point five one into ten की पावर माइनस थ्री आई, आ गई, इतनी है ना, ठीक है। बस अब इसको जब तुम सॉल्व करने जाओगे तो बी आर सी एल की वैल्यू तुम्हारी आएगी zero point two eight into ten की power minus three mole litre inverse. Mole litre inverse कैसे, कंसंट्रेशन है ना, चलो समझ गए। तो ये आ जाएगी तुम्हारी वैल्यू। इसको और अच्छे से लिखना है तो तुम पॉइंट जहाँ पे खिसका दो उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी, समझ रहे ना। 2.8 करके भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, समझ गए ना। चलो ठीक है, तो ये हो जाएगी तुम्हारे आंसर क्या है, zero point two eight into ten की power minus three mole litre inverse. चलो ये आ जाएगी तुम्हारी वैल्यू। और अगर NCERT में दिया होगा तो 2.8 करके दिया होगा और फिर जो तुम्हारा पावर है उसमें डिवाइड हो जाएगा, इंटू हो जाएगा, ठीक है, समझ गए। चलो तो ये वाला हो गया हमारा क्वेश्चन सॉल्व। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं सीधे। देखो अब तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि at 1127 kelvin at 1 ATM pressure a gaseous mixture of carbon monoxide carbon dioxide in equilibrium with solid carbon, इतना तुम्हें कार्बन दिया हुआ है, ठीक है। देखो ये तुम्हारे पास सॉलिड कार्बन कितना है परसेंटेज में 90.55 परसेंटेज मोनोऑक्साइड बाय मास, ठीक है। मोनोऑक्साइड का तुम्हें परसेंटेज दिया हुआ है 90.55, ठीक है। तुम्हारी रिएक्शन ये दी हुई है। चलो सबसे पहले क्या करेंगे हम गिवन लिखेंगे। चलो गिवन लिखते हैं कि कार्बन मोनोऑक्साइड का तुम्हें क्या दिया हुआ है, तुम्हें 90.55 परसेंटेज दिया हुआ है, ठीक है। और रिएक्शन भी लिख लो जरा कि कार्बन जो है सॉलिड फॉर्म में है प्लस कार्बन डाइऑक्साइड गैस बना के साथ जब वो रिएक्शन कर रहा है तो मैं क्या बन रहा है, कार्बन मोनोऑक्साइड मिल रहे हैं दो मोल उसके, ठीक है, ये तो तुम्हारी रिएक्शन। अब calculate Kc for this reaction at the above temperature, तो तुम्हें केसी की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, ठीक है। तो देखो केसी का जरा हम थोड़ा सा रिलेट करते चलते हैं कि हमें क्या-क्या करना चाहिए, तो तुम कैसे दिमाग लगाओगे। केसी के लिए, केसी किसके लिए होता है, जब तुम कंसंट्रेशन की बात कर रहे होगे, ठीक है। तो देखो क्या तुम्हारे पास कंसंट्रेशन है इधर, क्या तुम्हारे पास कंसंट्रेशन है, यहाँ पे देखो कंसंट्रेशन है, नहीं है, ठीक है। कंसंट्रेशन हम ज्यादातर किस में लेते हैं, मोल पर लीटर में लेते हैं, मोल पर लीटर में लेते हैं। क्या यहाँ पर तुम्हें मोल्स प्रेजेंट है, नहीं है, ठीक है। तो चलो मोल्स नहीं है। क्या तुम्हारे पास मोल निकालने के लिए गिवन मास है या फिर उसका तुम्हारे पास मॉलिक्यूलर मास है या नहीं है, ठीक है। तो ये कुछ चीजें मैटर करती है। तुम्हारे पास गिवन मास है, एक चीज का मास गिवन है, ठीक है, मॉलिक्यूलर मास हाँ हम उसका निकाल लेंगे, हमें आता है, ठीक है। तो देखो इन सारी चीजें तुम्हें लगने वाली हैं, तो इससे तुम्हें पता चलेगा कि क्वेश्चन में होने क्या क्या वाला है, ठीक है। देखो केसी की वैल्यू हमें निकालनी है, तो हमारे पास ये सब चीजें प्रेजेंट हैं, ठीक है। तो चलो जल्दी से अब हम निकाल लेते हैं। कैसे निकालोगे, देखो कार्बन मोनोऑक्साइड है 90.55 परसेंटेज है, मतलब चलो हम बात कर लेते हैं, परसेंटेज होगा तो 100 में से निकालना पड़ेगा कि जो तुम्हारा मिक्सचर है, क्या का मिक्सचर है, जो तुम्हारा मिक्सचर है वो होता है टोटल मान लो तुम्हारा 100 ग्राम का है, ठीक है। तो इसको लिख लो, गैसियस मिक्सचर जो है वो कितना है, 100 ग्राम का है, ठीक है। अब कार्बन मोनोऑक्साइड उसका कितना पार्ट रखा है, 90.55 पार्ट रखा हुआ है, ठीक है। तो देखो अब ये कार्बन मोनोऑक्साइड इतना पार्ट रखा है, तो कार्बन डाइऑक्साइड कितना रखा होगा, 100 माइनस 90.55 इतना ही रखा होगा, तो क्या आएगा तुम्हारा 9.45 आएगा, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड इतना रखा है, तो मतलब गिवन मास तुम्हें दो चीज के मिल गए। सबसे पहला तुम्हें कार्बन मोनोऑक्साइड का मिला कितना, 90.55, ठीक है। उसके बाद तुम्हें मिला कार्बन मोनोऑक्साइड का कितना, 9.45। इतना समझ में आ गया। क्या यहां से तुम मोल निकाल सकते हो? निकाल सकते हो ना, बहुत इजीली निकाल सकते हो, ठीक है। तो अगर मैं तुमसे बात करूं मोल ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड क्या आएगा, जरा देखो, मोल ऑफ NCO, ऐसे शो करते हैं एन से, ठीक है। जब NCO निकालोगे तुम तो क्या आएगा तुम्हारा, ये जाएगा गिवन मास 90.55 अपॉन उसका मॉलिक्यूलर मास, कार्बन का होता है मास 12, का ऑक्सीजन का होता है 16, कितना हो गया 28, ठीक है। तो 12 प्लस 16 लिख लेना अच्छे से, 28। चलो वहीं बात करते हैं हम किसकी, मोल्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड कितना है तुम्हारा 9.45 गिवन, पता है ना ये फॉर्मूला, तो given mass upon molecular mass, ठीक है। चलो इसके बाद इसका तो तुम्हारा क्या होता है मास, कब से देखते आओ कार्बन डाइऑक्साइड का, बहुत बार देख चुके होगे ना, कितना होता है तुम्हारा 44 ग्राम।
इसका 12, इसका 32 हो गया 44, ठीक है। जब इसको तुम कैलकुलेट करने बैठोगे, ठीक है, तो क्या जाएगा तुम्हारा moles of carbon monoxide value कितनी आएगी, जरा कैलकुलेट करके बताना मेरे को, ठीक है। ये आ जाएगी तुम्हारा 3.23, ऐसी कुछ आएगा तुम्हारा मोल किसका, कार्बन मोनोऑक्साइड का। वहीं पर जब तुम कार्बन डाइऑक्साइड का कैलकुलेट करोगे तो वो कितना आएगा, 0.215 कुछ आएगा। दिख रही है ना, ये छोटी वैल्यू ऊपर ये बड़ी वैल्यू ऊपर है, तो जीरो में ही आएगा, ठीक है। चलो तो हमारे पास मोल्स भी आ गए, मोल्स आ गए, ठीक है। तो अब हम कंसंट्रेशन निकाल सकते हैं, हाँ निकाल सकते हैं, ठीक है। हमें चाहिए है केसी, निकालेंगे हम कंसंट्रेशन से, क्या हमारे पास प्रेशर की टर्म में वो बात कर रहा है, प्रेशर इतना है, कंसंट्रेशन हम निकाल सकते हैं, तो केसी की वैल्यू भी निकल आएगी। चलो अब मैं क्या करूं, ये प-, सब चीज़ें आ गई है मेरे पास, ठीक है। मेरे को प्रेशर की टर्म में निकालना है तो मैं कैसे निकालूंगा, ठीक है। प्रेशर निकालना है मुझे एक कंपोनेंट का मिक्सचर के अंदर जो प्रेजेंट है, तो तुमने एक रिलेशन पढ़ा हुआ है, मुझे पता है, ठीक है। एक रिलेशन पढ़ा है कि अगर तुम्हें प्रेशर निकालना है, अगर तुमने एक रिलेशन पढ़ा हुआ कि अगर तुम्हें कंसंट्रेशन निकालना है तो वो क्या होता है तुम्हारा, जरा बता दो अच्छे से, ठीक है। मिक्सचर का तुम्हारा क्या pressure into mole fraction of that component, ठीक है। तो देखो अब आप बोलोगे कि मोल फ्रैक्शन भी निकालना है, तो बिल्कुल निकालना है, ठीक है। तो देखो मोल तुम्हारे पास प्रेजेंट है, मिक्सचर किसके साथ प्रेजेंट है, जरा देखो ध्यान देना अच्छे से कि ये है तुम्हें निकालना क्या है, मोल फ्रैक्शन ऑफ। तो देखो फॉर्मूला क्या होता है कि पी कंपोनेंट किसका निकाल रहा है, चलो हम प्रेशर निकाल रहे हैं कार्बन मोनोऑक्साइड का, ठीक है। तो mole fraction of carbon monoxide क्या हो जाएगा तुम्हारा, देखो ये आया इसका मास, ठीक है, तो ये हो जाएगा तुम्हारा 3.23 अपॉन, ठीक है, 3.23 प्लस 0.215, यही होगा, ठीक है। अब यहीं पे इनटू हम प्रेशर निकालना, ठीक है, इनटू क्या हो जाएगा तुम्हारा total pressure, total pressure mixture का कितना है, ये देखो 1 एटीएम, तो इनटू 1 कर दो, इतना आएगा समझ में, ठीक है। चलो अब प्रेशर CO2 का निकालूं मैं तो कितना आएगा, जरा प्रेशर आएगा ना तुम्हारा आएगा जी zero point zero point two one five upon three point two three plus zero point two one five. समझ में आ रहा ना ये हो क्या रहा है कि component upon total total mixture of the solution, ठीक है, इनटू ये भी जाएगा 1 से, क्योंकि तुम्हारा प्रेशर कितना है 1 ही है, ठीक है। चलो अब इन दोनों को कैलकुलेट करोगे तो दोनों की वैल्यू क्या क्या आएगी जरा जल्दी से बताओ। कैलकुलेटर खोलो, ये जाएगा तुम्हारा प्रेशर कार्बन मोनोऑक्साइड का, ये जाएगा 0.938, किसमें आएगा एटीएम में। कार्बन डाइऑक्साइड का जब तुम कैलकुलेट करने जाओगे तो यह जाएगा 0.062, ये आ गया।
आ गया इतना समझ में? ठीक है, तो हमारे पास प्रेशर भी आ गया, तो मैं केपी निकाल सकता हूं कि नहीं निकाल सकता हूं? चलो अब केपी की वैल्यू निकालते हैं। केपी इज इक्वल टू क्या होगा तुम्हारा प्रेशर जो प्रोडक्ट के पास है और प्रेशर जो रिएक्टेंट के पास है, ठीक है। तो चलो प्रेशर प्रोडक्ट क्या है तुम्हारा सीओ, तो रख दो ऊपर सीओ की वैल्यू, ये हो जाएगा प्रेशर 0.938 अपॉन तुम्हारा प्रेशर किसका, कार्बन डाइऑक्साइड का, ठीक है। ये देखो ये तुम्हारा रिएक्टेंट साइड है, तो ये क्या हो जाएगा तुम्हारा कार्बन डाइऑक्साइड 0.062, समझ गए, ठीक है। अब ये बोलोगे ये 2 है आगे तो इसका पावर में जाना चाहिए था, बिल्कुल जाएगा, चलो अच्छा हुआ पकड़ लिया, ये हो जाएगा स्क्वायर, ठीक है। अब यहां से जब तुम केपी की वैल्यू निकालोगे, KP is equal to calculate करना कितना आएगा, देखो केपी इज इक्वल टू जाएगा 14.19 एटीएम, ये जाएगा 14.19 एटीएम। इतना समझ गए? देखो केपी हमारे पास आ गया, केसी अब हम निकाल सकते हैं, कैसे निकालोगे जल्दी से बताओ कैसे निकालोगे। देखो केपी और केसी में रिलेशन होता है, हमें पता है KP is equal to KC R T, उसका ऊपर गैस का होता है, एनजी होता है जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। चलो देखो अब हम वैल्यूज को पुट करने वाले हैं, तो यहाँ पे मैं वैल्यूज को पुट कर रहा हूँ, इतना पार्ट लिख लिया होगा तुमने, ठीक है। चलो इसको मैं मिटा रहा हूँ। देखो तुम्हारा रिलेशन क्या कहता है, हमें पता है कि रिलेशन हमारा क्या बोलता है कि केपी इज इक्वल टू होता है केसी, ठीक है, इंटू आर, ठीक है, फिर टेम्परेचर जो तुम्हारा चेंज हो रहा है और डेल एन जी। अब डेल एन जी कितना होता है, जितने तुम्हारी गैसेस प्रेजेंट हैं रिएक्टेंट साइड, ठीक है, उसको माइनस करा जाता है किससे, प्रोडक्ट से, ठीक है। देखो यहाँ पर दो गैस प्रेजेंट है प्रोडक्ट साइड पे, तो ये हो जाएगा 2, ठीक है, रिएक्टेंट प्रेजेंट कहाँ पे तुम्हारा प्रोडक्ट पे दो गैस प्रेजेंट है, माइनस यहाँ पर रिएक्टेंट पे एक गैस प्रेजेंट है, तो वैल्यू कितनी आएगी 1, 2 माइनस 1, ठीक है, इतना समझ में आ गया। चलो देखो तो एन की वैल्यू आ गई 1, अब 1 की तुम पावर रखो या ना रखो बात तो एक ही है, ठीक है। तो चलो ये आ गया। अब यहाँ पर हमें केसी की वैल्यू चाहिए, तो क्या हो जाएगा केपी अपॉन पावर 1 का मतलब कुछ नहीं, तो ये कितना हो जाएगा, आर की वैल्यू कितनी होती है जीरो पॉइंट, यहाँ पर रखो zero point zero eight three one into temperature क्या तुम्हें दिया है कि नहीं दिया, ये कुछ नया आ गया, टेम्परेचर दिया है कि वो भी निकालना पड़ेगा। जरा देखो टेम्परेचर कितना दिया है 1127, ठीक है। केपी की वैल्यू कितनी है और ये भी बता दो, तुम्हारी है 14.19, तो सीधे कैलकुलेट कर दो केसी। तो देखो केसी की वैल्यू तुम्हारी आने कितने वाली है, केसी की वैल्यू आएगी KC is equal to 0.154, ये आ जाएगा तुम्हारा केसी। समझ गए? देखो अगर केपी आ गया तो केसी तुरंत बहुत इजीली आ जाएगा, समझ गए इतना। चलो देखो ये हो गई हमारा केसी का आंसर।
क्या क्या लगा? ये सब लगा। अगर ये नहीं लग पता होता हमें कि हमें केसी निकालना है तो कंसंट्रेशन होता है, वो कंसंट्रेशन से हमें मोल चाहिए, मोल नहीं निकालते तो तुम्हारा ये सब आना ही नहीं था। इतना समझ गए? अगर तुम स्टेप वाइज चलते रहोगे कहीं नहीं फंसने वाले। ये वाला हो गया तुम्हारा क्वेश्चन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो अब तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, 24, कैलकुलेट डेल जी। ठीक है, तुम्हें डेल जी कैलकुलेट करना है और equilibrium constant for the formation of NO2 and NO और O2 के लिए तुम्हें इतने टेम्परेचर पर उसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट भी कैलकुलेट करना है। ठीक है ना, तो दोनों चीज़ करेंगे, लेकिन सबसे पहले हमें रिएक्शन देखना पड़ेगा। तो हाँ, रिएक्शन भी तुम्हें गिवन है। ठीक है, देखो वेयर तुम्हारे पास फॉर्मेशन गिब्स फॉर्मेशन एनर्जी भी दी हुई है सबकी, ये देखो फॉर्मेशन एनर्जी भी दी हुई है तुम्हारे पास। अब चलो कुछ चीज़ आ गई तुमसे पूछने के लिए। ठीक है, मैं तुमसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ, अगर तुम्हारे पास फॉर्मेशन एनर्जी रिएक्टेंट और प्रोडक्ट दोनों की है, समझ गए, तो फिर तुम उसकी फ्री एनर्जी पूरी रिएक्शन की गिब्स फ्री एनर्जी निकालोगे कैसे, गिब्स एनर्जी कैसे निकालोगे जरा बताओगे इसके बाद। ठीक है, मैं तो बताने ही वाला हूँ, मेरे को पता है, जरा देख के आओ जरा, तुम्हारा पीछे का जो नोट्स है ना उनको निकालो, कुछ तो लिखा होगा ना, हो सकता है तुमने ट्रिक लिखी हो। ठीक है, जरा रिवाइज कर लो। चलो फिर आ जाते हैं अब अपने क्वेश्चन पे। पहला पूछ रहा है तुम्हारा, तुम्हें डेल जी निकालना है। ठीक है, डेल जी निकालना है, कैसे निकालोगे? ठीक है, formation energy of product minus Gibbs formation energy of reactant. ठीक है, तो मैं इसको लिखता हूं डेल जी किसका, प्रोडक्ट का, ठीक है, माइनस डेल जी किसका, तुम्हारा रिएक्टेंट का। ऐसी होता है कुछ फॉर्मूला, ऐसी कुछ होता है ना। ठीक है, तो देखो प्रोडक्ट क्या है तुम्हारा NO2, तो रख दो यहाँ पे Gibbs formation energy of NO, ठीक है, NO2 ये रख दिया, समझ गए इतना, माइनस रिएक्टेंट कितने हैं, दो हैं, तो ठीक है इसको मैं ब्रैकेट में लिख रहा हूं गिब्स फॉर्मेशन एनर्जी ऑफ किसकी, गिब्स फॉर्मेशन एनर्जी किसकी, तुम्हें चाहिए क्या NO, तो NO का रख दो जरा 87, यहां पर आ जाएगा तुम्हारा NO का माई प्लस तुम्हारा गिब्स फॉर्मेशन एनर्जी ऑफ तुम्हारा O2, तो यहां पर रख दो O2। समझ गए, इजी था, बस सारी वैल्यूज को जरा पुट कर दो। तो del G is equal to तुम्हारा आने क्या वाला है NO2, NO2 कितना है तुम्हारा 52 माइनस यहां पर NO कितना है तुम्हारा 87 प्लस 0, ऑक्सीजन की वैल्यू कितनी है जीरो है, ऑक्सीजन को फिर जीरो को कैलकुलेट करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा मुश्किल के बाद मैंने तुम्हारे लिए आंसर निकाला है माइनस थर्टी फाइव, तो डेल जी की वैल्यू हो जाएगी माइनस थर्टी फाइव। बहुत मुश्किल था ये वाला। ठीक है, चलो अब इसके बाद तुम्हें चाहिए है केसी, तुम्हें चाहिए है केसी, तो केसी और गिब्स में कुछ रिलेशन होता है जो तुमने इस चैप्टर में पढ़ा है, मुझे पता है। ठीक है, बहुत उम्मीद करता हूं तुमसे मैं। ठीक है, तुमने पढ़ा हुआ है, क्या होता है कि del G is equal to होता है minus two point three zero three into R T, ठीक है, लॉग के सी।
समझ गए इतना? ठीक है, तो देखो डेल जी की वैल्यू तुमको पता है minus two point three zero three. अब बताओ आर की वैल्यू यहाँ पे कौन सी रखने वाले हो, zero point zero eight three one या एट पॉइंट थ्री वन फोर? यहाँ पे देखो ये क्या है तुम्हारा किलो जूल में है, किलो जूल में है, ठीक है, और तुम स्टैंडर्ड कंडीशन पे ये फॉलो होता है, मतलब वन एटी एम और टू नाइनटी एट पर, टू सेवेंटी थ्री केल्विन पर क्या होता है तुम्हारा, ये कुछ फॉलो होता है, ठीक है, टू नाइनटी एट केल्विन पर होता है, मतलब रूम टेम्परेचर पर, ठीक है, टू नाइनटी एट पर, तो इसको ऐसे लिख लेना टू नाइनटी एट, समझ गए। देखो स्टैंडर्ड कंडीशन पर ये रिएक्शन आती है, इतना समझ गया हो ना, ठीक है। तो यहाँ पर आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी तुम्हारी केल्विन वाली, ठीक है, कितना हो जाएगा eight point three one four into T दिया है क्या, टू नाइनटी एट दिया है, हमने देखा था अभी यहाँ पर। फिर है तुम्हारा लॉग के और सी, समझ गए इतना, ठीक है, जैसे लॉग के और सी दिया, यहाँ पे आई कर दो, लॉजिक लगाओ थोड़ा, समझ गए, ठीक। अब देखो डेल जी कितना दिया तुम्हारा माइनस थर्टी फाइव, तो रख दो माइनस थर्टी फाइव अपॉन सारी वैल्यू को नीचे ले आओ, two point three zero three into eight point three one four into two ninety eight is equal to logic, मतलब तुम्हारा वही लॉग के सी, ठीक है। अब देखो यहां से मैं निकाल सकता हूं इसकी वैल्यू लॉग के सी की, तो लॉग के सी हो जाएगा log K C is equal to, इसको कैलकुलेट करने पर जो तुम्हारा वैल्यू आएगी वो आएगी तुम्हारी सिक्स पॉइंट थ्री वन फोर, और यहाँ से मैं के सी की वैल्यू निकालूंगा, ये हो जाएगा एंटी लॉग, और वैल्यू आएगी तुम्हारी one point three six into ten की पावर सिक्स, ये आ गई तुम्हारी के सी की वैल्यू। था इजी, समझ गए इतना, ठीक है। चलो देखो सिर्फ हमें लगे दो रिलेशन, एक था तुम्हारा ये बी पार्ट पे और एक था तुम्हारा ए पार्ट पे। इस पर तो सीधे सीधे तुम्हें फॉर्मूला ही लगा है, और बस तुम्हें फॉर्मूला से ही तुम्हें ध्यान रखना है कि भाई डेल जी का भी काम है इस चैप्टर में, ठीक है, इक्विलिब्रियम वाले चैप्टर में। चलो देखो ये वाला क्वेश्चन हो गया, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो अब तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है does the number of moles of reaction products increase, decrease और remain same when each of the following equilibria is subjected to decrease in pressure by increase in volume। देखो उनने करा क्या है, तीन रिएक्शन कराई है, ठीक है, और उनने क्या करा है, जो वॉल्यूम को है वो कर दिया इंक्रीज। अब वॉल्यूम को इंक्रीज कर दोगे तो सीधी सीधी बात है तुम्हारा प्रेशर कम हो जाएगा, वही ये बोल रहे हैं, ठीक है। तीन रिएक्शन पे इनने बोला है, तो अब ये बताना है तुम्हें कि जो तुम्हारा प्रोडक्ट बन रहा है, ठीक है, उसका कंसंट्रेशन बढ़ेगा, कम होगा या सेम रहेगा, जरा ये हमें बताना है, ठीक है। तो देखो हमको एक प्रिंसिपल है जो ली चैटलियर प्रिंसिपल बोलते हैं जिसको, उन्होंने एक बात बोला था कि अगर तुम्हारा प्रेशर बढ़ता है, ठीक है, या फिर तुम इसको देख सकते हो कम प्रेशर पे, अगर तुम्हारा प्रेशर कम हो रहा है, ठीक है, तो जो तुम्हारा इक्विलिब्रियम है, इक्विलिब्रियम है जो तुम्हारा, वो वहाँ पर शिफ्ट होगा, ठीक है, वो वहाँ पर शिफ्ट होगा जहाँ पर number of, number of moles, किसके मोल्स, गैस के मोल्स, ठीक है, ज्यादा होंगे। जहाँ पर ज्यादा गैस के मोल्स प्रेजेंट होंगे वहाँ पर तुम्हारा इक्विलिब्रियम शिफ्ट होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अगर हम ये एक बात देख लें, ठीक है, अगर मैं इसको एक बार देख लूँ तो इसमें पता चल जाएगा ना कि अगर ये यहाँ पर शिफ्ट हो रहा है तो रिएक्शन में क्या हो रहा है, रिएक्टेंट कम हो रहा है, प्रोडक्ट ज़्यादा हो रहा है, ठीक है, समझ गए। अगर मैं वहीं पे बात करूँ, अगर प्रेशर ज़्यादा होगा तो इक्विलिब्रियम वहाँ पे शिफ्ट होगा जहाँ पर लेस नंबर ऑफ मोल्स होंगे किसके, गैस के, ठीक है। दोनों कंडीशन में देख लिया हमने। चलो देखो, अब ये बोल रहा है PCl5, सबसे पहला बोल रहा है PCl5 phosphorus pentachloride gas form में प्रेजेंट है और ये बना रहा है क्या, दो गैस बना रहा है, मतलब PCl3 गैस, ठीक है, प्लस Cl2 गैस। तो यहाँ पर देखो गैसेस कितने प्रेजेंट हैं, वन वन, मतलब कितने हैं टोटल टू, ठीक है। यहाँ पर कितना है वन, तो ये कितना हो गया वन जो है वो ग्रे, ग्रेटर है कि स्मॉलर है, इतना तो पता, चलो वन जो है वो छोटा है बाई टू से, ठीक है। तो नंबर ऑफ मोल्स किसके ज्यादा हैं, नंबर ऑफ मोल्स जो ज्यादा हैं वो किसके हैं, तुम्हारे प्रोडक्ट साइड के, जो टूट के बन रहे हैं, ठीक है। तो जो तुम्हारा पीसीएल, जो तुम्हें इक्विलिब्रियम जो शिफ्ट होगा वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में क्या होगा, शिफ्ट होगा, ये हो जाएगा फॉरवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट, ठीक है। फॉरवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट होगा मतलब जो तुम्हारा PCl5 जो है वो डिकम्पोज होते रहेगा, तो कंसंट्रेशन बढ़ जाएगा किसका, PCl5 का और Cl2 का। तो यही पूछा था प्रोडक्ट का, तो ठीक है, यहाँ पे कंसंट्रेशन किसका बढ़ रहा है तुम्हारा, PCl3 का और Cl2 का। इतना समझ गया क्योंकि आगे शिफ्ट हो रहा है ना। चलो देखो अब वहीं पर हम सेकंड देखते हैं, हमारा सेकंड क्या है यहाँ पे देखो, CaO, CaO मतलब सॉलिड फॉर्म में है तुम्हारा, plus CO2 plus CO2 जो कि गैस है, ठीक है। इक्विलिब्रियम कंडीशन किसके साथ बना रहा है, CaCO3 बना रहे हैं ये, जो कि एक सॉलिड प्रेजेंट है। मैंने सिर्फ बात करी है गैस की, ठीक है, गैस की बात करी है, तो जरा देखो यहाँ पर कोई गैस प्रेजेंट है प्रोडक्ट साइड पे, नहीं है, यहाँ पर जीरो है, यहाँ पर वन है। अब सिंपल सी बात है, वन ज्यादा बड़ा है, ठीक है। तो बताओ इक्विलिब्रियम कहाँ पे शिफ्ट होगा, रिएक्टेंट साइड पे, ठीक है। तो यहाँ पर कंसंट्रेशन किसका कम होगा, CaCO3 का कम हो जाएगा, ठीक है। जो तुम्हारा इक्विलिब्रियम है वो बैकवर्ड डायरेक्शन में आएगा, बैकवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। और अगर बैकवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट हो रहा है तो C O, CaCO3 बनेगा ही नहीं, मतलब प्रोडक्ट तुम्हारा बनेगा ही नहीं। तो क्या होगा तुम्हारा, यहाँ पर कंसंट्रेशन बढ़ जाएगा तुम्हारे रिएक्टेंट का, प्रोडक्ट हो जाएगा डिक्रीज। तो यहाँ पे लिख दोगे decrease in concentration of product, decrease in concentration of product. और यहाँ पे क्या लिखना है हमें, increase in concentration of product, Increase in concentration of product, ये लिख लेना आगे का। चलो अब बात करते हैं लास्ट वाली की, यहीं से देखते हैं इसको, ध्यान से देखना, ठीक। यहाँ पर तीन एफ ही हैं, यहाँ पर चार, देखो ये सॉलिड फॉर्म में है तो इसको नेगलेक्ट कर दो, छोड़ दो। यहाँ पे तुम्हारा गैस चार प्रेजेंट है, चार गैस के प्रेजेंट है, यहाँ पर भी चार गैस के मोल प्रेजेंट है, देख रहे हो, देख रहे हो ना, चार कैसे, ये देखो फोर लगा है आगे, मोल ही तो बताता है वो। यहाँ पे क्या है, ये भी फोर लगा है, तो four is equal to four, four ज्यादा बड़ा है फोर से, है ना, फोर एक दूसरे से बड़े मतलब आपस में वो इक्वल ही है, ठीक है। अब अगर इक्वल है तो इक्विलिब्रियम पे तो कोई फर्क ही नहीं पड़ने वाला प्रेशर का, ठीक है। तो ये जो है ये रहेगा सेम, यहाँ पे क्या होगा, सेम रहेगा, जो कंसंट्रेशन अभी प्रेजेंट है इसका वही कंसंट्रेशन रहेगा। तो इक्विलिब्रियम तुम्हारा प्रेशर तुम बढ़ा भी दो या कम भी कर दो तो ठीक है, इतना समझ गए, ठीक है। चलो ये वाला क्वेश्चन हो जाता है फिनिश इसी के साथ। आंसर तुम्हारे तुम्हें पता है कि इसका कंसंट्रेशन बढ़ रहा है, इसका कंसंट्रेशन कम हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है प्रोडक्ट का, और यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं आ रहा है क्योंकि तुम्हारा number of moles of gas दोनों साइड इक्वल है प्रोडक्ट पे और रिएक्टेंट पे। समझ गए इतना? चलो ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो अब तुम्हें क्या बताना है, which of the following reaction will get affected by increase the pressure, ठीक है, increasing the pressure. Also mention whether change will cause the reaction to go into the forward और बैकवर्ड डायरेक्शन, ठीक है। तो तुम्हें ये बताना है कि ये तुम्हारा जो इंक्रीज कर रहा हो तुम प्रेशर, जिसके कारण तुम्हारा क्या फर्क पड़ रहा है इधर, ये बताना है तुम्हें। और ये बताना है कि जो तुम्हारी रिएक्शन है वो आगे जा रही है कम आ रही है, ठीक है, आगे जाएगी तो क्या होगा और पीछे रहेगी तो क्या होगा, ठीक है। देखो अब ये बताना है तुम्हें, फॉरवर्ड और बैकवर्ड बताना है। तो फॉरवर्ड और बैकवर्ड तुम अभी भी देख चुके हैं, ठीक है, तो वैसे ही हम इसमें ही बताएंगे। देखो यहाँ पर नंबर ऑफ गैसेस काउंट करो जरा कितना है फर्स्ट वाले में। यहाँ पे देखो ये है टोटल दो गैसेस, ये है वन, तो एन की वैल्यू कितनी आएगी, एन आ जाएगा टू माइनस वन मतलब वन, ठीक है। और एक चीज और ध्यान रखो कि अगर तुम्हारा एन की जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन जीरो है, ठीक है, ग्रेटर देन जीरो है तो जो रिएक्शन है वो जाती है ज़्यादातर बैकवर्ड डायरेक्शन में, बैकवर्ड डायरेक्शन में ज़्यादातर यही होता है, ठीक है। अब अगर एन की वैल्यू जो है वो कम है जीरो से, ठीक है, तो क्या होता है, ये जाती है फॉरवर्ड डायरेक्शन में, फॉरवर्ड डायरेक्शन में, इतना समझ गए, ठीक है। और अगर n is equal to zero है तो ये क्या हो जाएगा, बचा ही क्या फिर, इक्विलिब्रियम कंडीशन, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना सबसे पहले तो, ये पूरे तुम्हें इस क्वेश्चन में तो पूरा लगने ही वाला ये वाला, इतना समझ गए ना। देखो यहां पर अगर उनने क्या बोला है, इंक्रीजिंग द प्रेशर, अभी क्या बोला था हमने, डिक्रीजिंग द प्रेशर। अगर तुम प्रेशर डिक्रीज करते हो तो ले चैटले प्रिंसिपल क्या कहता है तुम्हारा, ये बोलता है कि अगर तुम क्या प्रेशर को डिक्रीज करते हो तो वहां पे इक्विलिब्रियम शिफ्ट होता है जहां पर number of moles of gas ज्यादा हो।
अगर आप प्रेशर को तुम इंक्रीज कर दो, अगर तुम प्रेशर को इंक्रीज कर दो, जो तुम्हारा इक्विलिब्रियम है वो शिफ्ट कहाँ पर होगा? वो वहाँ पर शिफ्ट होगा जहाँ पर number of moles of gas, moles of gas क्या होंगे? कम होंगे। इतना समझ गए? उल्टा ही होता है, अगर प्रेशर ज्यादा तो वहाँ पे शिफ्ट जहाँ पे number of moles of gas कम है, और अगर प्रेशर कम तो वहाँ पर शिफ्ट जहाँ पे number of moles of gas ज्यादा है। इतना समझ गए? तो देखो यहाँ पर मोल्स किसके ज्यादा है, यहाँ पर दो गैस प्रेजेंट है और यहाँ पर क्या है तुम्हारा एक ही गैस प्रेजेंट है। तो इक्विलिब्रियम कहाँ पर शिफ्ट होगा जरा बताओ, कहाँ पर शिफ्ट होगा? जहाँ पे कम है, तो यहाँ पर ये हो जाएगा, यहाँ पर शिफ्ट होगा। तो कंसंट्रेशन किसका बढ़ेगा तुम्हारा? सी ओ सी एल टू का बढ़ेगा। इतना समझ गए ना? ठीक है, चलो कार्बोनिल क्लोराइड का कंसंट्रेशन हमने बढ़ा दिया, और ये कहाँ पे जा रही है? बैकवर्ड डायरेक्शन में, ये भी देखा हमने। ठीक है, चलो देखो, अब देखो सेकंड क्या कह रहा है तुम्हारा, सेकंड में ये गैस, ये गैस, ये सारी की सारी गैस हैं। ठीक है, चलो अपन करते हैं अब, ये एक गैस, ये दो गैस, तो थ्री, तो ये थ्री तुम्हारा कहाँ पे रिएक्टेंट साइड, और यहाँ पर कितनी है वन, और ये टू भी गैस, तो ये भी थ्री है। मतलब ये रिएक्शन कहीं नहीं जाने वाली, ये इक्विलिब्रियम कंडीशन में ही है। समझ गए? और अगर इक्विलिब्रियम कंडीशन में है तो प्रेशर का कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो तुम्हारा कंसंट्रेशन भी सेम रहेगा। समझ गए? चलो इसके बाद करो अब थर्ड वाला। थर्ड वाला क्या बोला तुम्हारा? कार्बन डाइऑक्साइड, और फिर ये सॉलिड फॉर्म में है तो इसको पहले ही हटा दो, हम गिनेंगे ही नहीं। ठीक है, यहाँ पे देखो एक गैस और यहाँ पे दो गैस, तो टू माइनस वन, प्रोडक्ट पे है टू और रिएक्टेंट पे है वन, तो ये कितना हो जाएगा? एन की वैल्यू फिर से आ गई वन, तो कहाँ जाएगा ये? बैकवर्ड डायरेक्शन में, लिख दिया बैकवर्ड डायरेक्शन। इतना समझ गए हो? ठीक है, अब यहाँ पे बताओ कि इक्विलिब्रियम कहाँ पर, मतलब जो तुम्हारा प्रोडक्ट है रिएक्शन पे, मतलब कंसंट्रेशन किसका ज्यादा बढ़ेगा अगर मैं तुमसे पूछूँ तो। यहाँ पे देखो, यहाँ पर कितनी गैस है? टू, ठीक है, यहाँ पे कितनी है? वन, तो कहाँ पे शिफ्ट होगा? फिर से बैकवर्ड डायरेक्शन में, यही तो बता रही है। ठीक है, चलो देखो अब ये क्या है तुम्हारा दो गैस, यहाँ पर एक और गैस, टोटल तीन, और यहाँ पे ये कितना हो जाएगा फिर N is equal to one minus three, तो ये कितना हो जाएगा? माइनस टू। माइनस टू मतलब जीरो से कम हो गई, जीरो से कम हो गई तो क्या हो जाएगा? जीरो से जब ये कम हो जाएगी तो ये चला जाएगा फॉरवर्ड डायरेक्शन में। फॉरवर्ड डायरेक्शन में जब ये जाएगा तो ये क्या हो जाएगा तुम्हारा, ये तुम्हारा मेथनॉल का कंसंट्रेशन बढ़ा देगा, सिंपली बढ़ा ही देगा ना। चलो अब यहाँ पर देखो ये तुम्हारा सॉलिड है तो इसको पहले ही हटा दिया, ठीक, ये भी सॉलिड है इसको हटा दिया, तो यहाँ पे देखो कंसंट्रेशन क्या हो जाएगा, N is equal to one minus zero. अब ये जीरो सॉल्व मेरे से कभी हुआ ही नहीं, ठीक है, तो ये हो जाएगा ऑलमोस्ट वन, तो मैं जीरो को गिनता भी नहीं हूँ, ठीक है। देखो ये हो जाएगा वन, अब अगर फिर से वन तो फिर से लिख दो बैकवर्ड डायरेक्शन, बैकवर्ड डायरेक्शन, अब तो तुम एक्सपर्ट हो गए उसमें, ठीक है। अब यहाँ पर देखो कोई भी सॉलिड नहीं है तो कैंसिल आउट नहीं करेंगे। यहाँ पर देखो कितना हो गया, ये फोर, ये फाइव, टोटल नाइन हो गए, यहाँ पे फोर और ये सिक्स, तो मतलब N is equal to product पे हैं टेन गैस के मोल्स माइनस यहाँ पर प्रोडक्ट के हैं नाइन गैस के मोल। ये इनने बहुत सारी मोल्स चेंज कर ली लेकिन ये आंसर चेंज नहीं कर पाए, एन फिर से आ गया वन।
और एन अगर आ गया वन तो तुम्हारा क्या हो जाएगा, ये जाएगा फिर से तुम्हारा फॉरवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है। और अगर तुमने ये वाला आंसर बोला है तो ये पूरा गलत है, ये कहाँ जाएगा, बैकवर्ड डायरेक्शन में, बैकवर्ड डायरेक्शन में, समझ गए। चलो तो ये इसको मैंने कर दिया ब्रैकेट, जिसमें तुम समझ जाओ कि ऊपर वाला नहीं है नीचे वाला आंसर है, समझ गए इतना, ठीक है। बस इस टर्म को समझ जाओ, बाकी तो तुम खुद बता दोगे। और अगर तुमसे पूछा कंसंट्रेशन क्या है, अगर तुमने ये बता दिया तो जहां पर शिफ्ट हो रही है उसी का कंसंट्रेशन तो बढ़ेगा, समझ गए ना, ठीक है। चलो ये वाला हो गया हमारा 26 क्वेश्चन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो आप तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है the equilibrium constant for the following reaction is, इतना इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है एट 1024 केल्विन पर, ठीक है। तुम्हारा रिएक्शन ये गिवन है, ठीक। Find the equilibrium pressure of all gases if 10 bar of HBr is introduced into a sealed container at 1024 Kelvin, ठीक है। तो देखो क्या टेम्परेचर में कोई चेंज आ रहा है, वो देखो 1024 केल्विन, यहाँ पे 1024 केल्विन, तो टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं है, ठीक है। सबसे पहले अब हम लिखेंगे क्या रिएक्शन हमारी H2, ठीक है, प्लस बी आर टू बना क्या रहा है, ये बना रहे हैं इक्विलिब्रियम कंडीशन में है टू एच बी आर के साथ, समझ गए। ये सारी की सारी गैसेस हैं। चलो ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब एक कंटेनर है, ठीक है, अब एक कंटेनर है, मान लो ये तुम्हारा कंटेनर है, छोटा सा कंटेनर है ये, ठीक है। अब इसके अंदर जो कि सील्ड पैक है, लेकिन इसके अंदर सबसे पहले उनने भर दिया है कितना, टेन बार, मतलब इतने प्रेशर पर उनने क्या एच बी आर को भर दिया, इतनी सारी गैसेस है, उसको इसको इंट्रोड्यूस कर रहा है किसके अंदर, कंटेनर के अंदर। इतना समझ गए हो, ठीक है। ये सब पूरा गिवन था तुम्हारा, ठीक है। और तुम्हारे पास जो तुम्हारी केसी की वैल्यू कितनी गिवन है, तुम्हारे पास इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की गिवन केसी की वैल्यू तुम्हारे पास है 1.6 point सिक्स इंटू टेन की पावर फाइव। इतना समझ गए हो, ठीक है। चलो देखो अब इनिशियली, इनिशियली हमें सबसे पहले लगेगा इनिशियल कंडीशन, ठीक है। तो इनिशियली जरा बताओ कंसंट्रेशन कितना कितना होगा, टेन बार के प्रेशर पे, मतलब हमें केपी निकालना है, ठीक है। इनिशियली तुम्हारे पास जो प्रेशर है वो कितना है, यहाँ पे टेन बार है, तो यहाँ पे लिख दो सबसे पहले टेन, ठीक है। एच बी आर तो जीरो टेन होगा, ठीक है। अब ये तो टूटे ही नहीं होंगे तो इनकी वैल्यू जीरो जीरो होगी, ठीक है। जब ये आ गया होगा इक्विलिब्रियम की कंडीशन पर, ठीक है, जब ये आ गया होगा इक्विलिब्रियम की कंडीशन पर, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये ten minus two x, two x क्यों लिखता हूं मैं, क्योंकि ये बना रहा है दो मोल, इसलिए मैं टू एक्स लिखता हूं, ठीक है। तो देखो बाकी के कितने बनाएंगे, ये बनाएगा एक्स और ये बनाएगा एक्स। जब ये टूटेगा तो बनाएगा कुछ एक्स मोल ऑफ हाइड्रोजन और देगा x mole of B R two, same ही मोल देगा क्योंकि इक्विलिब्रियम की कंडीशन है। इतना आ गया समझ में, ठीक है। तो अब जरा देखो, अगर मेरे को निकालना है क्या, इसका कंसंट्रेशन किसका, हमें निकालना है इक्विलिब्रियम प्रेशर, तो कैसे निकालूंगा मैं, यहाँ पर सीधे सीधे वैल्यूज को पुट करेंगे हम, देखो क्या हो जाएगा, KP is equal to, is equal to क्या हो जाएगा तुम्हारा ये प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट, तो ये हो जाएगा टेन माइनस टू एक्स, ठीक है, कितने बना रहा है दो मोल, तो ये जाएगा पावर में, ठीक है, और यहाँ पर ये हो जाएगा क्या तुम्हारा रिएक्टेंट का जो मोलर कंसंट्रेशन है, तो ये हो जाएगा एक्स और ये भी हो जाएगा एक्स प्रेशर। इतना समझ गए, ठीक है। इसको कैलकुलेट करोगे तो क्या जाएगा, ये जाएगा तुम्हारा ten minus two x whole square upon x square, ठीक है। के पी की वैल्यू तुम्हारे पास गिवन है, कितनी है one point six, one point six into ten की पावर फाइव, इतना समझ गए, ठीक है। इक्विलिब्रियम कांस्टेंट हमारे पास गिवन था तो हमने लिख दिया, इतना आ गया समझ में, ठीक है ना। अब देखो वैल्यूज निकाल सकता हूं मैं इधर से एक्स की, तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी जरा देखते हैं हम। देखो ये हो जाएगा वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर फाइव, ठीक ठीक, इंटू ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ठीक, is equal to ten minus two x का होल स्क्वायर। अगर मैं दोनों साइड अंडर रूट ले लूँ, ठीक है, और मैं वन पॉइंट सिक्स को ऐसे लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता हूँ, देखो वन पॉइंट सिक्स है, वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर फाइव, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ वन सिक्सटीन इंटू टेन की पावर फोर लिख सकता हूँ इसको, ठीक है। तो मैं इसको ऐसे लिख रहा हूँ अब सिक्सटीन इंटू टेन की पावर फोर, ठीक है, और ये हो जाएगा तुम्हारा x square is equal to ten minus two x का होल स्क्वायर। अंडर रूट ले लो दोनों साइड, तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा तुम्हारा जो तुम्हारा वैल्यू आएगी तुम्हारी आएगी ये फोर इंटू टेन की पावर टू, ठीक है, ये बचेगा एक्स और ये कितना हो जाएगा तुम्हारा टेन माइनस टू एक्स। इतना समझ में आ गए। अब मैं देखो लिखूंगा क्या, बहुत इजी टर्म में सॉल्व करते हैं इसको। अब बचेगा तुम्हारा ये फोर हंड्रेड, ठीक है, फोर हंड्रेड एक्स लिख सकता हूँ ना इसको फोर इंटू टेन की पावर टू को। चलो is equal to ten minus two x, तो ये कितना हो जाएगा टेन इज इक्वल टू, ये कितना हो जाएगा फोर जीरो टू एक्स। अब एक्स की वैल्यू निकालो यहाँ पे, एक्स इज इक्वल टू जाएगा ten upon four zero two. बस एक्स की वैल्यू आ गई हमारे पास, एक्स की वैल्यू आ गई तो अब हम इसके टर्म निकाल सकते हैं, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी तुम्हारी, एक्स इज इक्वल टू आ जाएगा तुम्हारा zero point zero two four nine, ठीक, ये आ गया तुम्हारा एक्स की वैल्यू। तो कंसंट्रेशन एच का मतलब, अ, हाइड्रोजन का और ब्रोमीन का कितना है, मतलब जो तुम्हारा प्रेशर है वो कितना है तुम्हारा zero point zero two four nine. इतना समझ गए अभी तक तो क्लियर, ठीक है ना। चलो अब हमें निकालना किसका है, हमें निकालना है एच बी आर का। तो निकालोगे कैसे, चलो जल्दी से देखते हैं। देखो हमारे पास टर्म किसके आ गई, वैल्यूज आ गई एक्स की। तो अब मैं क्या करूं, मेरे को निकालना है एच बी आर का, तो मैं कैसे निकालूंगा जरा देखो। हमने इक्विलिब्रियम कंडीशन पर एच बी आर को सपोज किया था, एच बी आर का जो प्रेशर सपोज किया था कितना था, टेन माइनस टू एक्स, यही सपोज किया था। जब इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, टेन माइनस टू, वैल्यूज को पुट करो जरा कितना आएगा, zero point zero two four nine.
यही होगा, ठीक है। अब इसको जब तुम कैलकुलेट करने वाले हो तो ये कितना हो जाएगा, ten minus zero point zero four nine eight, और इसको माइनस करोगे तो आ जाएगा तुम्हारा नाइन पॉइंट नाइन फाइव, ऑलमोस्ट आ जाएगा नाइन पॉइंट नाइन फाइव, जिसको तुम अप्रोक्स करके लिख सकते हो, NCERT में वगैरह दिया होगा टेन, समझ गए, ठीक है। तो ये आ जाएगी तुम्हारा क्या, एच बी आर, मतलब कितना प्रेजेंट है तुम्हारा एच बी आर, इतना प्रेजेंट है, ठीक है। इक्विलिब्रियम तुम्हारा जो प्रेशर है हर गैसेस का कितना है, इसका है तुम्हारा टेन, ऑलमोस्ट टेन, ठीक है। और पूरा कंडीशन तुम्हारा बताओ, ये पूरी की पूरी जो है किस में लोगे तुम, एटीएम में, ठीक है। ये होगा तुम्हारा, अ, टेन, अ, एटीएम किसका, एच बी आर का, और हाइड्रोजन और ब्रोमीन का जो तुम्हारा आया zero point zero two four nine आया। इतना समझ गए, इसको तुम, अ, नॉर्मल टर्म में भी लिख सकते हो टू पॉइंट फोर इंटू ऐसे करके, ठीक है। ठीक, चलो ये वाला क्वेश्चन हो गया फिनिश। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो अब तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है dihydrogen gas is obtained from natural gas by partial oxidation with steam as per following endothermic reaction. Endothermic मतलब एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगा ये, ठीक है, एब्जॉर्ब करेगा तो देखते हैं क्या होगा, ठीक। ये तुम्हारी रिएक्शन हो रही है, ठीक। Write as expression for KP, KP के लिए तुम्हें एक्सप्रेशन लिखना है तो तुम खुद लिख सकते हो, ये उम्मीद तो यही कर रहा हूँ क्योंकि अपन बहुत टाइम से लिखते आ रहे हैं, ठीक है। फॉर द अबव रिएक्शन, ठीक है। चलो केपी की जरा लिखते हैं अपन, क्या हो जाएगा, केपी का जो एक्सप्रेशन हो जाएगा K P is equal to product molar concentration of product, ठीक है। अब यहाँ पर कंसंट्रेशन नहीं है लेकिन प्रेशर है, ठीक है। तो मोलर तुम्हारा क्या हो जाएगा, मोलर नहीं होगा, फिर तुम्हारा partial pressure of product upon partial pressure of reactant, ठीक है। प्रोडक्ट क्या है तुम्हारा, सीओ, ठीक है। यहाँ पर क्या है तुम्हारा एच टू, ये चला जाएगा पावर में तो ये हो जाएगा थ्री, या ये स्टोइकियोमेट्री ऊपर चली जाती पावर में, ठीक है। अब यहाँ पर तुम्हारा क्या आने वाला है, देखो अब आने वाला है तुम्हारे रिएक्टेंट। रिएक्टेंट क्या है तुम्हारा सी एच फोर और यहाँ पर है एच टू ओ। चलो ये लिख गया, ठीक है। सारे के सारे गैसेस में है तो लिख दो, गैस में है ये भी, ये भी गैस में है, ये भी गैस में है, ये भी गैस में है, समझ गए। ये हो गया तुम्हारे केपी के लिए एक्सप्रेशन, ये हो गया तुम्हारा ए पार्ट। अब देखो बी क्या बोल रहा है, बी बोल रहा है how will the value of KP and composition of equilibrium mixture be affected by, ठीक है। अगर तुम कुछ कुछ चेंज लेके आते हो, ठीक है, पहला उनने पूछा है इंक्रीजिंग द प्रेशर, अगर तुम प्रेशर को इंक्रीज करोगे तो क्या होगा, यहाँ पे देखो अगर तुम यहाँ पे प्रेशर को इंक्रीज करोगे, ठीक है, इंक्रीजिंग ऑन इंक्रीजिंग प्रेशर, जो तो इक्विलिब्रियम जो है, ठीक है, वो क्या हो जाएगा तुम्हारा, इक्विलिब्रियम जो है वो बैकवर्ड डायरेक्शन में, बैकवर्ड डायरेक्शन में चलने लगेगा। मतलब जो तुम्हारा इक्विलिब्रियम है वो शिफ्ट हो जाएगा बैकवर्ड डायरेक्शन में, जिसके कारण तुम्हारा कंसंट्रेशन किसका बढ़ जाएगा, रिएक्टेंट का, जिसके कारण तुम्हारा कंसंट्रेशन रिएक्टेंट का क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन बढ़ जाएगा। इतना समझ गए, ठीक है। चलो अब सेकंड क्या बोल रहा है, इंक्रीजिंग द टेम्परेचर, एक चीज गौर करी थी जो मैंने बहुत अच्छे से अभी बोला जब क्वेश्चन पढ़ा था, एंडोथर्मिक रिएक्शन और इंक्रीजिंग द टेम्परेचर, तो फायदा किसका हो रहा है जरा जल्दी से बता दो। देखो एंडोथर्मिक मतलब एनर्जी तो वो चाहता ही है कि उसको दे दो तुम, ठीक है, वो एब्जॉर्ब करना चाहता है ना एनर्जी को, और ये तुम क्या कर रहे हो, तुम वहां पे टेम्परेचर और बढ़ा रहे हो। जब तुम टेम्परेचर बढ़ाओगे और अगर रिएक्शन एंडोथर्मिक है तो रिएक्शन तो फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाते जाएगी ना। तो देखो अगर इंक्रीजिंग करते हो तुम प्रेशर, लिखना ऐसे लिखोगे ऑन इंक्रीजिंग द टेम्परेचर, ठीक है, ऑन इंक्रीजिंग द टेम्परेचर। अब अगर तुम टेम्परेचर को इंक्रीज करोगे तो तुम्हारी जो इक्विलिब्रियम है वो शिफ्ट हो जाएगा फॉरवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है। तो तुम्हारा जो इक्विलिब्रियम है लिख लेना फॉरवर्ड डायरेक्शन में, ये हो जाएगा तुम्हारा शिफ्ट। अब ये तुम खुद बताओगे अगर फॉरवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट हो रहा है तो कंसंट्रेशन किसका बढ़ेगा, प्रोडक्ट का, ठीक है। तो कंसंट्रेशन प्रोडक्ट का बढ़ जाएगा, ठीक है। और जैसे ही तुमने क्वेश्चन पढ़ा सीधे ऐसे मार्क कर लो एंडोथर्मिक, तो फायदा हो गया ना इनका, इंक्रीज कर रहे हो टेम्परेचर। चलो अब यहां पर बात करते हैं, लास्ट पॉइंट बोल रहा है तुम्हारा कैटलिस्ट। अब अगर कैटलिस्ट की बात करें तो ये रेट ऑफ रिएक्शन या तो बढ़ाता है या तो कम करता है, ठीक है, ये हमें पता है यही होता है कैटलिस्ट, ठीक है। तो देखो कैटलिस्ट ना इस रिएक्शन में कुछ नहीं कर पाएगा। क्यों नहीं कर पाएगा, ध्यान देना, ये जो है ये एक रेफरी की तरह है, ठीक है, ये फेयर डिसीजन देता है, ठीक है, ये एक रेफरी की तरह है, ये एक फेयर डिसीजन देता है, मतलब साथ ये दोनों का दे रहा है। तो ये फॉरवर्ड डायरेक्शन के अगर जा रहा है, जो फॉरवर्ड रिएक्शन को भी बढ़ाएगा, बैकवर्ड रिएक्शन को भी उतना बढ़ाएगा। अगर वो दोनों सेम अमाउंट से बढ़ते रहेंगे तो उतना ही प्रोडक्ट रहेगा, उतना ही रिएक्टेंट रहेगा, समझ पा रहे हो, ठीक है। तो यहां पर जो सेम रहेगा, सारे का सारे कंसंट्रेशन है जो रहेगा सेम, क्योंकि जितना बढ़ेगा तुम्हारा फॉरवर्ड डायरेक्शन में उतना ही बढ़ेगा बैकवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है। तो कैटलिस्ट का ज़्यादा कुछ काम नहीं हो पाएगा, लेकिन लॉजिक तुम लगा सकते हो किसमें, टेम्परेचर में और प्रेशर में। इतना समझ गए हो, ठीक है। इसी के साथ ये वाला क्वेश्चन होता है फिनिश, ठीक है। चलो समझ में तो आ गया ना, बस यही तो चाहिए मेरे को। चलो चलो अब हम मिलते हैं आगे। तो हमने ये वाला वीडियो भी कर दिया है फिनिश, तो होप समझ में आ गया होगा अच्छे से, आ गया कि नहीं आ गया समझ में? चलो ठीक है, मुझे पूरी उम्मीद है कि पूरे बहुत अच्छे से तुमने दिल लगा के करे होंगे क्वेश्चन और कॉन्सेप्ट को समझा होगा। जैसे लास्ट वाला क्वेश्चन था उसमें तुम्हें लॉजिक लग रहा था, लॉग केस ही नहीं लग रहा था, लॉजिक लग रहा था, ठीक है ठीक है। चलो देखो अब मिलेंगे अपन अगले वाले वीडियो में, क्योंकि क्वेश्चंस तो काफी ज्यादा बचे हैं, ठीक है। और हम मिलेंगे कहाँ, LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है जहाँ।